आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है name four applications of Eddy current. तो पहले तो हमें पता होना चाहिए कि जो Eddy current है ये होता क्या है। मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ Eddy currents का। तो बेसिकली अगर हम किसी भी मैग्नेट को पास लेके आते हैं एक लूप के, राइट, तो इस लूप को इसको रिपेल करने की कोशिश करनी होती है। वो कोशिश करेगा कि यार अपने ऊपर होने वाले चेंज को रोके। हमें इस, इस लॉ को बोलते थे लेंज लॉ, जिस लॉ के हिसाब से ये बोलेगा कि भाई तुम मुझे मोर मैग्नेटिक फील्ड मत लाके दो, तुम इसको इसकी तरफ लेके जा रहे हो, इसमें मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रही है। अगर इसमें मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा दोगे तो होगा क्या, ये जो हमारा कॉयल है ये बोलेगा नहीं मुझे नहीं चाहिए और मैग्नेटिक फील्ड, मैं तुम्हें रिपेल करूंगा। तो ये खुद को रिपेल करने के लिए इस साइड एक नॉर्थ पोल जनरेट करता है, राइट, और इस नॉर्थ पोल के लिए ये कुछ ऐसे करंट्स फ्लो करवाएगा। तो ये तो एक सर्कुलर लूप था, राइट, जिसमें हमारे पास एक कंप्लीट पाथ था, क्लोज लूप था। पर क्या हो अगर यही काम हम करते हैं किसी मेटालिक प्लेट के साथ जिसमें कोई लूप नहीं है और तुम इस मैग्नेट को इसके पास ला रहे हो, रिपेल तो इसको भी करना पड़ेगा, पर अब की बार ना इसमें कोई लूप नहीं है, इसीलिए जो इलेक्ट्रॉन्स है इसी के अंदर ऐसे जैसे पानी में भंवर बनते हैं, वर्लपूल्स बनते हैं ना, वैसे उन वर्लपूल्स की तरह इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ऐसे रिवॉल्व करना चालू कर देंगे और इन्हीं करंट्स को हम बोलते थे Eddy current. ठीक है, तो हमें देखना है कि इसकी एप्लीकेशंस क्या हैं। तो हम इसकी सबसे पहली एप्लीकेशन देख सकते हैं, वो है जंपिंग डिस्क। तो बेसिकली ये डिस्क क्या होती है, ये कुछ नहीं होता, ये एक ऐसा सर्किट समझ लो और यहाँ पे एक कॉयल रख दी जाती है और कुछ ऐसा सेटअप है। अभी देखो यहाँ पे इसके ऊपर हम एक डिस्क रखते हैं पतली सी, ओके। हम क्या करते हैं, इसको यहाँ से बंद करते हैं। जब तुम इसको बंद करोगे और अचानक इसमें करंट का फ्लो इंक्रीज करेगा तो इसके कारण इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स भी बहुत तेज एकदम से इंक्रीज करेगा एट एन इंस्टेंट, राइट। तो जैसे ही इसमें अचानक मैग्नेटिक फ्लक्स आएगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स किस, किस तरीके से आएगा, इसको रिपेल करने के हिसाब से आएगा ना। मतलब मान लो इस सोलेनॉइड का नॉर्थ पोल यहाँ बन रहा होगा इस साइड पे, तो ये भी अपने अंदर नॉर्थ पोल ही बनाएगा इसको रिपेल करने के लिए। अगर दोनों नॉर्थ पोल हैं तो ये जो है रिपेल करने के कारण अचानक से रिपल्शन झेलेगा और ऊपर की तरफ उछल जाएगा और हमें जो है जंप करता हुआ दिखाई देगा। ओके, तो ये था बेसिकली जंपिंग डिस्क, पहली चीज। सेकंड हमारे पास है induction कुकर्स। तो INDUCTION COOKERS क्या होते हैं, इसमें जो हमारे पास कुकिंग का सरफेस होता है, इस सरफेस की मदद से ऊपर रखे हुए यूटेंसिल के ऊपर तगड़ा Eddy current जनरेट किया जाता है, और वो Eddy current जो है इतनी तेज़ इलेक्ट्रॉन की रोटेशन के कारण अंदर ही जो फ्रिक्शन होता है ना, वो फ्रिक्शन बहुत हैवी हो जाता है और उससे हीट जनरेट होना स्टार्ट हो जाता है और उसी से हम लोग कुकिंग कर लेते हैं। ठीक है, तो बेसिकली Eddy currents का यूज़ करके हमने हीट जनरेट कर ली इस बार। थर्ड, हम लोग क्या कर सकते हैं, magnetic brakes in maglev, magnetic brakes in maglev. तो मैगलेव जो है ना, ये काफ़ी एडवांस ट्रेन्स होती हैं। ये ट्रेन्स जो हैं ये मैग्नेटिक ट्रैक्स के ऊपर चलती हैं, राइट। मैग्नेटिक रिपल्शन और अट्रैक्शन का यूज़ करके ये आगे पीछे मूव करती हैं या ब्रेक्स लगाती हैं। तो अगर हमें ब्रेक्स लगाने हैं इसमें तो क्या कर सकते हैं हम लोग, अचानक एक ऐसा Eddy current जनरेट करते हैं, हम इसके अंदर बहुत तगड़ा मैग्नेटिक फील्ड जनरेट कर देंगे तो करंट इंड्यूस होगा, राइट, Eddy currents इंड्यूस हो जाएंगे और वो Eddy currents अचानक इसको पुश करने की कोशिश करेंगे पीछे की तरफ। मतलब क्योंकि जो इसका मोशन है आगे की तरफ, तो जो क-, इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड्स हैं वो इंक्रीज करने लगेंगी इस तरफ, और उनको रिपेल करने के लिए यहाँ पे अकॉर्डिंगली Eddy current जनरेट हो जाएंगे इसके ट्रैक्स पे, और वो Eddy current जो है वो ऑब्वियसली इसको रिपेल करेंगे, जैसे यहाँ पे रिपेल करने की कोशिश करी थी। तो इस बार तो ये हल्की चीज़ थी इसलिए उछल गई, पर अब की बार ये भारी चीज़ है, पर अगर ज़्यादा रिपल्शन आएगा तो इसके ऊपर ब्रेक्स लग जाएंगे। ठीक है, और हम क्या देख सकते हैं, फोर्थ है INDUCTION FURNACE। फर्नेस का मतलब भट्टी, जहाँ पे हम लोग बहुत हाई टेम्परेचर्स लेके जाते हैं और वहाँ पे मेटल्स को पिघलाया तक जा सकता है। तो ये भी चीज़ INDUCTION COOKERS की तरह ही काम करता है, Eddy current जनरेट करता है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन से जनरेट होती है हीट, बट इसकी हीट जो है वो कुकर्स के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में और काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर तक लेकर जाती है। तो आई होप ये चार एप्लीकेशन सबको समझ में आ गए होंगे कि Eddy currents के कैसे काम करते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।